Medicinal chemistry first B pharmacy fourth semester. तो 4th semester वालों की ज़िंदगी में पहली बार medicinal chemistry आई है और बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं कि आखिर इस सब्जेक्ट को पढ़ना कैसे है, पास कैसे होना है, इतने सारे ड्रग्स हैं भाई कैसे याद करें, लगभग सौ डेढ़ सौ ड्रग्स हैं, इतने सारे स्ट्रक्चर हैं, सिंथेसिस हैं, और ये सार क्या ही चीज़ है, कैसे क्या करना है। तो फिकर नॉट, सारे के सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। और इसमें हम बात करेंगे अपने मोस्ट Important questions कौन-कौन से होने वाले हैं और साथ में हम आपको बताएंगे कि इसमें आपको पास कैसे होना है, मतलब medicinal chemistry में आपको पास कैसे होना है। तो बस आपसे रिक्वेस्ट है कि बस आप वीडियो को जो है पूरा देखते जाएगा और सारे के सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको मिल जाएंगे। तो इस वीडियो में आपको जो क्वेश्चंस मिलेंगे वो मिलेंगे आपको यूनिट वाइज, जिससे आपके लिए इजी रहेगा। आपको जो भी यूनिट पढ़नी हो आप अच्छे से उन क्वेश्चंस को वहाँ पे पढ़ सकते हो। साथ में आपको यहाँ पे हमने इंक्लूड किया है टू मार्क्स के क्वेश्चन। अब जो फिफ्थ सिक्स सेमेस्टर वाले हैं, थर्ड सेमेस्टर, वो जानते हैं टू मार्क्स की वैल्यू कितनी है, वो पास फेल कराने में बहुत हेल्प करते हैं। तो टू मार्क्स के क्वेश्चन आपके लिए कंपलसरी आपको करने ही करने होंगे, क्योंकि इसकी मदद से एक तो आपको पूरा शॉर्ट ओवर भी मिल जाएगा यूनिट फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक का, साथ में आपको बेसिक नॉलेज हो जाएगी इसी के जरिए, जिससे आप जो भी लॉन्ग क्वेश्चन होंगे फाइव वाले या सेवन वाले टेन वाले, उनमें आप इसको बड़े आराम से कर सकते हो। साथ में कई बार जो है पास फेल होने में मेन रोल हमारे टू वाले प्ले करते हैं। तो ये क्वेश्चंस आपके लिए कंपलसरी आपको सॉल्व करने ही करने पड़ेंगे। और ये जो भी हमारे क्वेश्चंस है पीसीआई के अकॉर्डिंग है और स्पेशली हमारे एकेटीयू के अकॉर्डिंग है। बाकी जो भी यूनिवर्सिटी पीसीआई को फॉलो करती है हर इसी में ये हमारे वैलिड रहेंगे। तो हमने अपने 4th semester के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज को स्टार्ट कर दिया और पहले हम मेडिकेम को फर्स्ट समझ रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? थोड़े बहुत परेशान तो जरूर होंगे। तो मैं आकाश कुमार स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल carewell pharma में। चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो देखो, सबसे पहले अगर बात की जाए तो यहाँ पे हमारी टोटल पाँच यूनिट है। तो उसमें से जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट यूनिट है वो हमारी होगी unit first. Always unit first हर किसी की इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि इसमें से क्वेश्चन बनते हैं। लेकिन यहाँ यूनिट फर्स्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन साथ में हमारी एक इंपॉर्टेंट यूनिट कौन सी है, यूनिट फिफ्थ है, जो मैंने नहीं कराई है। मैंने इसमें यूनिट फर्स्ट से लेकर फोर्थ तक करा रखी है। मैं ट्राई करूंगा, अगर हुआ टाइम तो मैं यूनिट फिफ्थ भी आपको शॉर्ट में करा सकता हूँ। तो unit first, fifth and fourth ये यूनिट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है इसके अंदर और काफ़ी ज़्यादा मतलब नंबर इसमें से आने वाला है। बाकी यूनिट फर्स्ट और ऑलवेज मतलब इंपॉर्टेंट है, यूनिट फिफ्थ भी इंपॉर्टेंट है और मीडियम में देखा जाए तो सेकंड एंड थर्ड यूनिट है। तो इंपॉर्टेंट सारा कुछ है, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट में देखा जाए first, fifth and fourth unit हमारी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगर यहाँ पे बात की जाए तो आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा, ये आपको ऐसे क्वेश्चन दिख रहे होंगे, यहाँ ड्रग इसके ऊपर आपको ये स्टार लगा हुआ मिलेगा। यहाँ भी आप देखोगे मैंने इसको हाईलाइट कर रखा है। तो ये स्टार का मतलब यहाँ सिंपल होता है कि आपको इन्हीं ड्रग की सिर्फ सिंथेसिस पढ़नी है। अब आपको पता है कि बहुत सारे ड्रग हैं, साठ सत्तर सौ तक ड्रग हैं, तो सभी की सिंथेसिस तो आप कर नहीं सकते, तो जिस जिस पे स्टार लगा उसकी सिंथेसिस आपको पढ़नी है। तो यही ड्रग जो हमारे हो जाते हैं वो हो जाते हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। रीज़न क्या होता है कि यहाँ पे अगर कोई भी क्वेश्चन सिंथेसिस का बनेगा तो वो सिर्फ हमारे इन्हीं ड्रग का बनेगा। तो मैंने ऐसे टोटल जो हमारे ड्रग निकले हैं क्वेश्चन, वो हमारे निकले हैं टोटल ट्वेंटी टू ड्रग हैं। तो जो हमारे आपके जो भी अस्सी सौ ड्रग है उसमें से सिर्फ अगर आप इन ट्वेंटी टू ड्रग को कर लेते हो तब भी आप बड़े आराम से पास हो जाओगे। कैसे होगे मैं अभी आपको बताता हूँ।
तो आपको क्या करना होगा कि जो हमारे ये 22 टोटल ड्रग है, यहाँ से लेके यहाँ तक आपको दिख रहे होंगे, इन सभी ड्रग के बारे में पहले तो आपको ये अच्छे से याद होने चाहिए, जब भी एग्जाम में आप अच्छे से कर सको। उसके बाद इनका नाम, इसकी सिंथेसिस सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो 22 ड्रग है लगभग इसमें से पाँच सिंथेसिस तो आपकी एग्जाम में आनी आनी है, तो पाँच छः सिंथेसिस आएंगी तो आपको ये टोटल 22 ड्रग के बारे में सब कुछ पता होना चाहिए। अब भाई कितना सिलेबस कम हो गया, आपके लगभग अस्सी सौ ड्रग में से सिर्फ बाईस ड्रग बचे हैं, तो इसकी सिंथेसिस, इसके स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर तो याद हो ही जाएंगे, सिंथेसिस याद होगी तो इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ये भी इंपॉर्टेंट है, यूजेस भी आपको पता होने चाहिए और सार भी आपको करना पड़ेगा। तो ये चार पांच चीज़ें आप जब इन बाईस ड्रग की कर लोगे तो आप ऑटोमेटिक पास हो जाओगे। अब कैसे हो गए, तो भाई सिंपल सी बात है, अगर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैंने ट्वेंटी टू ड्रग को लिख भी रखा है, आप चाहो स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले सकते हो, मैं एक का नाम नहीं ले रहा, काफ़ी लंबा टाइम हो जाएगा, तो यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब एग्जाम्पल के लिए समझो कि मान लो इसमें एक लास्ट ड्रग है हमारा आइबुप्रोफेन, तो जो आइबुप्रोफेन है वो हमारा बिलोंग करता है एंटी इन्फ्लामेटरी एजेंट्स, और इसको हम नसेट्स के अंदर भी बिलोंग कर सकते हैं। तो अगर आपने मान लो इसके बारे में पढ़ लिया, इसका पूरा मैकेनिज्म पढ़ लिया आपने, इसके स्ट्रक्चर सारे कुछ पढ़ ली, तो जो इसका मैकेनिज्म है वही मैकेनिज्म तो हमारा एंटी इन्फ्लेमेटरी का होगा। तो अगर कहीं पे एंटी इन्फ्लेमेटरी आ जाता है तो आप इसके बारे में लिख के आ सकते हो और इसके अंदर एग्जाम्पल डाल के आइबुप्रोफेन के बारे में आप पूरा लिख कर आ सकते हो। तो इस तरह आप ड्रग के बेस पे पूरी की पूरी क्लास को अच्छे से याद कर सकते हो। इसलिए मैंने बोला कि ये बाईस ड्रग अगर आप पूरे याद कर लेते हो तो आप बड़े आराम से पास हो जाओगे। और साथ में आपको टू मार्क्स वाले कंपलसरी है क्वेश्चन, वो सारे सॉल्व करोगे तो पंद्रह बीस नंबर तो आपके बड़े आराम से वहाँ आ जाएंगे। और कई बार ऐसा होता है कि जो दो दो वाले क्वेश्चन है, दो तीन क्वेश्चन मिलाकर एक पूरा मतलब पाँच नंबर या सात नंबर में आ जाता है, तो उसमें भी आपकी हेल्प मिलती है। तो अगर आप ए के टी यू के तो, तो लगभग समझ लो आपको यही दो चीज़ों से आपके लगभग चालीस नंबर या पचास नंबर तक आ सकते हैं। और अगर आप ए के टी यू में नहीं हो, आपके दो मार्क्स वाले क्वेश्चन नहीं आते हैं, तब भी आपके ये क्वेश्चन से बीस तीस आ जाएंगे, क्योंकि सिंथेसिस तो आनी आनी है, चार पाँच सिंथेसिस आती हैं, तो आपके इसमें से बड़े आराम से बीस पच्चीस नंबर तक बन जाएंगे। तो यही थी सारी बातें। बाकी आपको पास कैसे होना है, सार कैसे करना है, तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है how to pass in medicinal chemistry, वो मैंने फिफ्थ सेम के अकॉर्डिंग बनाई, लेकिन आप लोग के लिए पूरे वही काम आएगी, तो उस वीडियो को जाके आप जरूर देख लेना। मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाके उसको चेकआउट कर सकते हो या डायरेक्टली सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो उस वीडियो को आप जाकर जरूर देख लेना। अब हम समझते हैं अपने क्वेश्चन को यूनिट वाइज और समझ लेना, क्योंकि कैसे क्या करना है मैं साथ में आपको बताता जाऊँगा। तो अब अगर हम बात करें यूनिट फर्स्ट की, तो यूनिट फर्स्ट में कोई भी सिंथेसिस या ऐसा कुछ नहीं है, तो इसमें हमारे क्वेश्चन बनते बता देता हूँ डायरेक्टली। पहला हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि डिफाइन बायो ट्रांसफॉर्मेशन, और इसी को ड्रग मेटाबॉलिज्म नाम से जाना जाता है, जो आपको यहाँ मिल जाएगा। और यहाँ पे वीडियो वगैरह मैं बना ही चुका हूँ, ट्राई करूँगा डिस्क्रिप्शन में मिल जाए, आप सर्च करके देख सकते हो, कोई भी टॉपिक सर्च करो, जैसे बायो ट्रांसफॉर्मेशन आगे लिख दो carewell pharma, आपको हमारी वीडियो मिल जाएगी, क्योंकि मोस्टली इसमें हमारी फोर्थ यूनिट तो कवर ही हो रखी है। तो पहला क्वेश्चन है डिफाइन बायो ट्रांसफॉर्मेशन, जिसको ड्रग मेटाबॉलिज्म बोलते हैं, साथ में explain principle of drug metabolism including phase one and phase two pathway. तो दो टाइप की होती है, फेज वन होती है, फेज टू होती है, जिसमें फेज टू वाली भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे तो दोनों ही याद आती हैं, पूरा याद कर लेना, लेकिन फेज टू भी अच्छे से कर लेना। तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया।
और सेकंड हमारा इसमें बनता है explain physiochemical parameters related to biological activity. तो ये सारे करा रखे हैं। तो इसमें जो सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है हमारा बायो आइसोस्टेरिज्म। आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे क्योंकि थोड़े ज़्यादा बन जाते हैं, तो उसमें भी जो सबसे इंपॉर्टेंट होगा उसमें मैंने इस तरह से साइन लगा रखा है और जिस पे मैंने सर्कल कर दिया वो समझ लो वो तो मोस्ट ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपको करके ही करके जाना है। तो ये और ये इंपॉर्टेंट है। तो इसमें बायो आइसोस्टेरिज्म मोस्टली टाइम हमारे एग्जाम में आया है, इसको आप अच्छे से कर लेना और टेन मार्क्स के अकॉर्डिंग करना। और इसमें क्वेश्चन बन जाता है देर, कई बार मतलब पूछ लेते हैं कि इसका रोल क्या होता है ड्रग डिस्कवरी में, मतलब ये कैसे हमारी हेल्प करता है, बायोलॉजिकल एक्टिविटी में क्या इसके रोल होते हैं, तो ये पूरा आप अच्छे से पढ़ लेना। फिर इसमें एक और चीज़ आती है स्टीरियो आइसोमेरिज्म, जिसमें ज्योमेट्रिकल और ऑप्टिकल है, तो ये ज्योमेट्रिकल वाला भी हमारा कई बार आया हुआ है। और then third यहाँ पे आता है आयोनाइजेशन या प्रोटीन बाइंडिंग। ये सब हमारी प्रॉपर्टीज हैं जो फिजियोकेमिकल पैरामीटर के अंदर बिलोंग करते हैं, यहाँ पे आपको दिख जाएंगी। तो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट बायो आइसोस्टेरिज्म है, इसमें ज्योमेट्रिकल है, फिर आयोनाइजेशन, प्रोटीन, ये सब आप शॉर्ट में पढ़ लेना, सेवन मार्क्स या फाइव के अकॉर्डिंग, ज़्यादा लॉन्ग में नहीं, लॉन्ग में आपको पढ़ना है बायो आइसोस्टेरिज्म के बारे में। तो ये थी हमारी टोटल यूनिट फर्स्ट के सभी क्वेश्चन के बारे में। सेकंड की बात करते हैं तो यहाँ पे जो क्वेश्चन हमारा बनता है वो बनता है define and classify sympathomimetic agents. देखो ये तो आपको सबकी डेफिनेशन वगैरह तो याद करनी ही करनी पड़ेंगी। तो इसमें सिम्पैथोमाइमेटिक एजेंट्स है, इसी की जगह कई बार आ जाता है एड्रीनर्जिक ड्रग, आपको कंफ्यूज नहीं होना, सेम चीज़ है, आपको वहीं पर डिफाइन और क्लासीफाई करना है, जिसमें हमारी डायरेक्ट इनडायरेक्ट वगैरह वाली चीज़ें आती हैं। और इसके बाद वही सारे क्वेश्चन जो मैंने आपको पहले ही बता दिए हैं, तो मतलब डेफिनेशन सिंथेसिस वगैरह, वही कि सार ऑफ सिम्पैथोमाइमेटिक एजेंट्स, ये सार पढ़ लेना, कैसे सार करना है, शॉर्ट ट्रिक मैंने उस वीडियो में बता रखी है how to पास वाले में, वो देख लेना। फिर यहाँ पे आता है write mechanism of action and synthesis of salbutamol और फिनाइल एफ्रिन। तो सल्ब्यूटामॉल हमारा इसी का जो एग्जाम्पल है। तो कई बार ऐसा होता है कि भाई सार ऑफ सिम्पैथोमाइमेटिक की जगह ये आ जाता है क्वेश्चन सार ऑफ सल्ब्यूटामॉल, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना, वही सेम चीज़ है जो इसका सार होगा, क्योंकि एग्जाम्पल तो यही है, तो जो सार इसका बनेगा वही सार हमारा इसका बनेगा, तो आप ये लिख कर आ जाना। साथ में सिंथेसिस हमारी सल्ब्यूटामॉल और फिनाइल एफ्रिन के इंपॉर्टेंट है, यूजेस भी आप पढ़ लेना, यूज तो भाई सबके कॉमन होने हैं, तो वो आप करके आ सकते हो। सेकंड क्वेश्चन हमारे इसमें होता है define and classify adrenergic antagonist. अब इसके नाम बदल बदल कैसे आते हैं, तो एड्रीनर्जिक एंटागोनिस्ट को हम एड्रीनर्जिक ब्लॉकर्स नाम से जानते हैं, या इसको हम एंटी एड्रीनर्जिक ड्रग नाम से भी जानते हैं। तो कंफ्यूज मत होना, सेम चीज़ है हमारी, तो कोई भी आए आपको इसके बारे में लिख के आना है। फिर ये हो गया। अब इसके अंदर दो क्लासें आती है हमारी, अल्फा ब्लॉकर और बीटा ब्लॉकर। तो क्लासिफिकेशन में आप दोनों के बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ लोगे। साथ में यहाँ पर जो मेन हमारा इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट देखो सर्किल भी है, वो हमारा बीटा ब्लॉकर के बारे में, जिसको हम बीटा एड्रीनर्जिक ब्लॉकर नाम से भी जानते हैं। तो डिफाइन बीटा ब्लॉकर्स, क्लासीफाई भी कर देना। उसके बाद write SAR of beta blocker का सार आपको लिखना है। फिर mechanism and synthesis of tolazoline and propranolol. अब आपको अगर देखोगे तो ये सारे वही ड्रग है हमारे, फिनाइलएफ्रिन, सल्ब्यूटामॉल, टेलाजोन, प्रोपेनॉल, ये हमारे वही ट्वेंटी टू ड्रग है। इन सब के बारे में आप पढ़ लोगे तो इसको आप ऑटोमेटिक करके आ सकते हो, ठीक है। अब हमारा इसमें फोर्थ क्वेश्चन आता है, शॉर्ट नोट के बारे में आप पढ़ लो, एड्रीनर्जिक न्यूरोट्रांसमीटर क्या होते हैं, एड्रीनर्जिक रिसेप्टर्स क्या होते हैं, इनकी लोकेशन वगैरह, ये आप शॉर्ट में ऊपर ऊपर से पढ़ लेना। मोस्टली टाइम आते नहीं, मोस्टली हमारे क्वेश्चन जो है ड्रग्स के ऊपर ही आते हैं, पर कई बार ऐसे आ जाते हैं तो आप पढ़ सकते हो। बाकी तो आपको पता है ऑप्शन भी आते हैं कुछ एग्जाम में, अगर ज़्यादा कुछ हो जाता है तो आप थोड़ा बहुत बदल बदल कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें सिंथेसिस, मेटाबॉलिज्म, ये सब आप ऊपर ऊपर से देख लेना, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है पर आ जाता है। यूनिट थर्ड की बात करें तो वो उसमें सिम्पैथोमाइमेटिक था, इसमें हमारे यूनिट थर्ड में define and classify पैरासिम्पैथोमाइमेटिक एजेंट्स, और साथ में आपको इसका सार भी लिखना है। तो सार ऑफ पैरासिम्पैथोमाइमेटिक ये कई बार आ जाता है, जैसे ऊपर था सार ऑफ सिम्पैथोमाइमेटिक, इधर है सार ऑफ पैरासिम्पैथोमाइमेटिक, इसको आप यहाँ पे देख लेना। सेकंड क्वेश्चन हमारा इसमें आता है, तो टोटल जो हमारे यूनिट थर्ड के जितने भी हमारे पाँच ड्रग थे जो मैंने इसमें भी लिख रखे हैं, वही पांच ड्रग हमारे यहाँ हैं, carbachol, neostigmine, ipratropium bromide, dicyclomine hydrochloride और प्रोसाइक्लिडिन हाइड्रोक्लोराइड। ये पांच हमारे ड्रग है जिसकी आपको synthesis, mechanism of action, uses आपको पढ़कर आने और अच्छे से आपको याद करनी है। तो ये पांचों हमारे स्टार वाले हैं भाई, स्टार आदमी है तो भाई इनका अच्छे से ख्याल आपको रखना पड़ेगा। ये हो गए। साथ में आप जब इनके बारे में पढ़ोगे तो इनकी आपको ये भी पढ़नी है कि ये कौन से क्लास से बिलोंग करते हैं। तो कार्बाकॉल, न्यूस्टिग्माइन हमारे पैरासिम्पैथोमाइमेटिक बिलोंग करते हैं और पैरासिम्पैथोमाइमेटिक के अंदर भी न्यूस्टिग्माइन हमारा कोलिनर्जिक इनहिबिटर्स के अंदर बिलोंग करता है। तो कई बार होता है कि इसके नाम की जगह हमारा ये नाम दे देंगे कि define and write a short note on cholinesterase inhibitors and write the synthesis of neostigmine. तो इस तरह भी आ जाता है। तो बस आपको याद रखनी है पूरी इनकी, मतलब ये बाईस ड्रग की आपको पूरी कहानी याद रखनी है। थर्ड इसमें आता है हमारा, ये तो हमारे तीनों की तीनों हमारे कोलिनर्जिक ब्लॉकिंग एजेंट्स में मतलब बिलोंग करते हैं और इसी को हम पैरासिम्पैथोलाइटिक नाम से भी जानते हैं। आपको बस नाम जरूर याद रखना है कि किसको किस नाम से जानते हैं, और क्योंकि मोस्टली क्वेश्चन जो है वो बदल के नाम दे देते हैं जिससे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं और क्वेश्चन आता हुआ छोड़कर आ जाते हैं। तो ये नहीं करना, आपको नाम अगर बदल के आता है आपको बस पता रखना है। इसमें फिर थर्ड क्वेश्चन हमारा बनता है write a short note on cholinesterase inhibitors या बायोसिंथेसिस ऑफ एसिटाइलकोलिन। तो ऐसे क्वेश्चन कम ही हमारे आते हैं, जैसे यहाँ हमारे बायोसिंथेसिस है या ये कोलिनर्जिक रिसेप्टर है, मस्कैरिनिक, निकोटिनिक, ये मोस्टली हमारे आते हैं वो ड्रग्स के ऊपर ही आते हैं, पर आप एक बार इसके बारे में जरूर स्टडी कर लेना, ठीक है। बाकी मैं दो नंबर वालों में तो इन्हें इंक्लूड कर ही दूंगा। अब फोर्थ यूनिट की बात करें तो यहाँ आता है define and classify sedative and hypnotics के बारे में। ये इंपॉर्टेंट है, डेफिनेशन कई बार दो दो में इसकी आती रहती है हमारी, तो आपको ये लिखना है। उसके बाद वही दो ड्रग हमारे जो इसके अंदर मतलब वो हमारे होंगे स्टार वाले, डाइजीपाम और बार्बिटल, तो इसके बारे में आपको यहाँ पे पढ़ के आना, ये दोनों हो गए हमारे, और बस क्लासीफाई करना है। उसके बाद यहाँ पे सार हमारा आता है बार्बिचुरेट्स का। वैसे तो यहाँ बेंजोडाइजीपीन्स का भी है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा बार्बिचुरेट्स का है, पर आप हो सके तो दोनों के बारे में ही पढ़ लेना। तो सार ऑफ बार्बिचुरेट्स हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से करके आना, तो इसको आप शॉर्ट में यहाँ पे देख लेना। अब यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन हमारा बनता है define and classify anti psychotic drug. और एंटी साइकोटिक ड्रग है जिसके अंदर हम सार एंड फिनाथायोजीन के बारे में हमको पढ़ना है। यहाँ पर देखो मैंने आपको पहले ही बोला यूनिट फोर्थ एंड फिफ्थ हमारी इंपॉर्टेंट है, तो इसमें मोस्टली क्वेश्चन देखो सिलेबस भी ज़्यादा है तो क्वेश्चन भी इससे ज़्यादा बनते हैं, यानी कि जो ऑप्शन में क्वेश्चन डाले जाते हैं मोस्टली हमारे इन्हीं से आ जाते हैं। तो सार ऑफ फेनोथाइजीन इंपॉर्टेंट है हमारा। फिर ये जो ड्रग है आपको इसकी आपको क्या लिखनी है, सिंथेसिस लिखनी है और यूजेस और एग्जाम्पल वगैरह बाकी ड्रग है वो सब नाम आप याद कर लेना। तो एंटी साइकोटिक हो गया हमारा। फिर यहाँ पे हमारे आते हैं डिफाइन क्लासीफाई एंटी कन्वल्सेंट के बारे में, और एंटी कन्वल्सेंट के बारे में कई बार ऐसा होता है एपिलेप्सी, इनको एंटी एपिलेप्टिक भी बोलते हैं, तो एपिलेप्सी के बारे में भी कई बार लिखने को आ जाता है। फिर इसके अंदर हमारे इसको सार मैकेनिज्म ये सारी चीज़ें पढ़नी है, और ये तीन ड्रग हमारे फिनाइटोन, इथोसक्सीमाइड और कार्बाजिपाइम, इनके बारे में आपको सिंथेसिस, मैकेनिज्म, यूजेज भी पढ़ना है। मैकेनिज्म तो सेम ही हमारा हो जाएगा इसके अंदर है, तो ये चीज़ आपको पढ़नी है। इसमें ये चारों ही इंपॉर्टेंट है और मोस्टली हमारा बार्बिचुरेट्स वाला आ जाता है यहाँ पे, और सिडेटिव हिप्नोटिक्स आ जाते हैं, एंटी कन्वल्सेंट आ जाता है, तो ये चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो।
अब लास्ट यूनिट की बात करें, यूनिट फिफ्थ, तो इसमें हमारे मोस्टली देखा गया कि एंटी इन्फ्लामेटरी एजेंट के ऊपर कई बार डिटेल्स नोट आ जाता है। इसके, इसी के अंदर क्लास हमारी नसेड्स आती है, तो कई बार इसको नसेड्स नाम से आ जाता है कि डिफाइन क्लासिफाई नसेड्स के बारे में। और उसके बाद यहाँ पे इसके स्ट्रक्चर मैकेनिज्म एक्शन हो गया। फिर इसमें दो ड्रग है हमारे, मेफेनामिक एसिड और आइबुप्रोफेन, उनकी सिंथेसिस और यूजेस आ जाते हैं। सेकंड हमारा क्वेश्चन इसमें आता है define and classify general anaesthetic. तो इसके अंदर हमारे तीन ड्रग आते हैं, हेलोथेन, मेथोहेक्सिटाइल सोडियम और कीटामाइन हाइड्रोक्लोराइड। अगर आप देख रहे हो ना, इतने सारे क्वेश्चन हैं, अगर आप इनमें जो टोटल हमारे ये बाईस ड्रग है, इनको आप अच्छे से पूरा एक मतलब नोट बना सकते हो, चाहो अलग से इनके बारे में सारा कुछ लिख सकते हो, क्लास कौन सी है, मैकेनिज्म कौन सा है, यूजेस कौन सा है, तो आपके आधे क्वेश्चन तो ऐसे ही हो जाते हैं यहाँ पर, समझ रहे हो ना। तो इसके बारे में आप पूरा देख लेना। जनरल एनेस्थेटिक भी हमारा इंपॉर्टेंट है, मतलब जो हमारी यूनिट फिफ्थ है उसमें जनरल एनेस्थेटिक बहुत इंपॉर्टेंट है, और उसके बाद हमारा नसेड्स वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप यहाँ देख सकते हो। उसके बाद कई बार हुआ है कि जो हमारे जनरल एनेस्थेटिक है, इसके अंदर हमारा एक टाइप आता है अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग बार्बिट्यूरेट, हमारा इसी जनरल के अंदर का एक टाइप है। तो कई बार इसके बारे में आ जाता है कि अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग बार्बिट्यूरेट्स क्या होते हैं, इसके एग्जांपल बताओ या इसकी मैकेनिज्म बताओ, तो ये भाई उसी के अंदर की चीज़ है, वो भी आ जाती है, तो मैंने यहाँ लिख दिया। उसके बाद इसमें थर्ड क्वेश्चन बनता है, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वो है सार ऑफ मॉर्फिन एनालॉग। इसके अंदर सार कई बार ये आया है, पाँच नंबर में, सात नंबर में, दस नंबर में। सार ऑफ मॉर्फिन एनालॉग क्या है, इसके बारे में आपको पढ़ना है। उसके बाद इसकी जो सिंथेसिस है फेंटामिल सिट्रेट और मीथाडोन हाइड्रोक्लोराइड, इसके बारे में आ जाता है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन कई बार और बन जाता है जो मॉर्फिन एनालॉग है इसी के अंदर कि write note on narcotic and non narcotic, यानी कि जो हमारी ये सेकंड पूरा क्लास है इसके अंदर के पूरा आ जाता है। तो नार्कोटिक को हम ओपियोइड नाम से भी जानते हैं, तो कंफ्यूज मत होना अगर कहीं ओपियोइड एनाल्जेसिक लिख के आ जाता है तो। तो वही थी सारी की सारी चीज़ें यहाँ आप समझ गए होंगे। उसके बाद कई बार शॉर्ट शॉर्ट जैसे हमारा ये एंडोमिथासिन सुलिंडैक हो गया, मेपेरिन हाइड्रोक्लोराइड हो गया, इनकी दो दो एक नंबर में केमिकल स्ट्रक्चर आ जाते हैं। तो यही थे हमारे सारे के सारे क्वेश्चन। आई होप आपको समझ आ गए होंगे। अगर कहीं भी डाउट है वीडियो को आप एक बार फिर से यहाँ चला के देख सकते हो। अब एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए यहाँ पर है कि डिफाइन medicinal chemistry, दो नंबर के अकॉर्डिंग आपको कमेंट सेक्शन में लिख के बतानी है। बाकी जो भी और क्वेश्चन है दो नंबर वाले वो बस तैयार हो रहे हैं और वो आपको इसकी जब पीडीएफ बाद में दी जाएगी तो उसके साथ मिल जाएगी। अभी आपको चाहिए तो आप यहाँ पे आ, मतलब स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हैं। तो अब आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। बाकी सारे के सारे क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए, पास कैसे होना वो बता दिया, जो भी इंपॉर्टेंट मतलब हमारी यूनिट फर्स्ट से लेकर फोर्थ तक का सिलेबस पूरा कंप्लीट है, तो उसको जाके आप जरूर से चेकआउट कर सकते हो। नीचे सारी की सारी लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। तो बस मिलते हैं आपसे बहुत नेक्स्ट वीडियो में। तब थैंक यू, टेक केयर। और इस वीडियो का लाइक रखते हैं एक हज़ार लाइक, देखते हैं कितनी जल्दी लोग इसको कंप्लीट कर देते हैं, उतनी जल्दी हम आपको नेक्स्ट वीडियो प्रोवाइड कर देंगे। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।